है हेलो फ्रेंट्स के जाने आकिर ग्रह और तारे क्यों होते हैं गोल और उल्कापिंड़ के आड़े तीछे होने का क्या है रास हम सब ने देखा है के ग्रह और तारे सामान याखरूत में गौल होते हैं वहीं उल्का पिंड़ उबर्ट खाबर से होते हैं ऐसे में कई बार यहां सवाल मन में आता है कि आखिर इसकी वजह क्या है वह कौन सा कलाकार है जो बैटकर रहों और तारे को तरशता है ग्रहों जैसी बड़ी सवरशनाओं की आफुरती के पीचे गुरु गुरुत्वा कर्शन के विपरित बल लगाते हैं गुरुत्वा कर्शन और फोस्वस्तु की प्रकृती के बिच लड़ाई में जीतने वाली ताकत से आखृती तय होती है उधारन के तोर पर मनुश्य आकार में बहुत छोटा है हमारे शरीर के तुलना में हमारे शरीर की श भाबत है जाती है ग्रह और तारय आंप्ध क Schulch बहुत जादा बढ़े होते हैं सलेवों होते हैं पधारत पर नीजबर करती है आप कूल दी कि लोने प Ohio कुए फिFC पजायेगर यहीं इ versión करता है कि वहां कि इस पजाष से सी बणाvert उन्दा के अधिकता वाले पिंड़ को गोल होने के लिए बहुत ज्यादा बड़ा होना पड़ेगा हमारी सौर्वेवस्ता में किसी बर्फिले पिंड़ को गोल होने के लिए कम से कम 400 किलोमेटर व्यास जरूरी है जैसे जैसे उसमें मुझत पथा तमस्बूत होता जाएगा यह क्यों ग्रह और तारे गोल होते हैं और उल्खा पिंड़ा आड़े तिर्चे क्यों होते हैं आज के वीडियो अगर आपको पसंदा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक कीजिए शेयर करना ना भूलें अगली बार मिलेंगे ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो के सा अग्यों अग्यों य